आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel divine music में। आज मैं आपको बताऊंगी कछुए की अंगूठी पहनने से क्या लाभ मिलता है, किन राशि के जातकों के लिए इसे धारण करना शुभ नहीं होता, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। क्या आपने भी उंगली में चांदी की धातु में कछुए की अंगूठी धारण कर रखी है या फिर इसे पहनने की सोच रहे हैं? कछुए की अंगूठी के संबंध में आप ये तो जानते हैं कि इसे पहनने से धन प्राप्ति का योग बनता है। हालांकि इसे कैसे और किन लोगों को धारण करना चाहिए, इससे आप अनजान हैं। ऐसा देखा गया है कि जो लोग बिना जानकारी के अपनी उंगली में कछुए की अंगूठी बिना जानकारी के पहन लेते हैं, उनमें से कुछ को इसके शुभ परिणाम नहीं मिल पाते हैं और धन का नुकसान होने लगता है। इसलिए आज हम कछुए की अंगूठी से जुड़ी कुछ जानकारी आपको बताने जा रहे हैं, जिसे जानकर आप भी अपना भाग्य चमका सकते हैं। आइए आपको कछुए की अंगूठी से होने वाले लाभ और किन राशियों के लोग इसको धारण कर सकते हैं वह बताती हूँ। जय श्री हरि। शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु का अवतार कछुआ माना जाता है, जो कि एक जलीय जीव है। इसका संबंध माँ लक्ष्मी का भी माना गया है। कछुए की अंगूठी धारण करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और भगवान विष्णु की एक साथ कृपा प्राप्त होती है। घर में सुख शांति और धन की कृपा बनी रहती है। कछुए की अंगूठी पहनने से स्वभाव को भी नियंत्रण में किया जा सकता है। ऐसे लोग जिन्हें कभी भी गुस्सा आ जाता है या फिर उनका स्वभाव बदलता रहता है, तो ऐसे में कछुए की अंगूठी पहनना शुभ माना जाता है। इसे धारण करने पर मन को शांति मिलती है। इसके अलावा व्यवहार भी संतुलित रहता है। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित है, इसलिए इस दिन कछुए की अंगूठी धारण करना बहुत शुभ माना जाता है। ध्यान रहे कि इसे धारण करने से पहले कछुए की अंगूठी पर श्री इंकित जरूर करवा लें। इसके अलावा श्री उंगली की तरफ होना चाहिए। कछुए की अंगूठी पहनने से पहले सबसे पहले आपको कुछ उपाय जरूर कर लेने चाहिए। सबसे पहले एक कटोरी में कच्चे दूध को डालकर उसमें कछुए की अंगूठी डाल दें। इसके बाद गंगा जल से कछुए की अंगूठी का शुद्धिकरण करें। अब अंगूठी को मां लक्ष्मी के समक्ष रख कर पूजा करें। इसके बाद श्री सूक्त का पाठ भी करें। ऐसा करने के बाद इस अंगूठी को धारण कर लें। कछुए की अंगूठी पहनने के दौरान ये ध्यान रखें कि कछुए का मुख आपकी ओर होना चाहिए। इसे अंगूठे, मध्यमा उंगली या अनामिका उंगली में पहनना चाहिए। इस उंगली के अलावा अगर आप किसी और में इसे धारण करते हैं तो आपको इसका कोई भी फायदा प्राप्त नहीं होगा। ज्योतिष के अनुसार बारह राशियों में तीन राशियां ऐसी हैं जिन्हें कछुए की अंगूठी धारण नहीं करनी चाहिए। इनमें कर्क, वृश्चिक और मीन राशि शामिल है, जिनके लिए कछुए की अंगूठी को पहनना शुभ नहीं माना जाता। दरअसल इन राशियों का संबंध जल तत्वों से होता है। ऐसे में इनको कछुए की अंगूठी पहनने से बचना चाहिए। कछुए की अंगूठी भाग्यशाली होती है। मुख्यतः ये चांदी की पहनी जाती है। ऐसा माना जाता है कि कछुए की अंगूठी व्यक्ति की पिछली जिंदगी की गलतियों को शांत करने के लिए साथ साथ समृद्धि और सफलता दिलाने का काम करती है। इसे धन, इससे धन धान्य की वृद्धि होती है। कछुए की अंगूठी आत्मविश्वास बढ़ाने में भी मदद करती है। वेदों और शास्त्रों के अनुसार कछुआ प्रेम, सकारात्मक और प्रगति का प्रतीक माना जाता है। मैं आपको बताऊंगी पुरुषों को कछुए वाली अंगूठी किस में किस उंगली में पहननी चाहिए। इसे पहनते समय इस बात का ध्यान रखें कि इसका मुख आपकी तरफ हो, इससे धन आकर्षित होता है। कछुए का मुख बाहर की तरफ होने पर धन के व्यय होने की संभावना होती है। इस अंगूठी को हमेशा सीधे हाथ की बीच वाली उंगली या फिर तर्जनी उंगली में पहनना चाहिए। kachua ring हमेशा चांदी की धातु की पहननी चाहिए, जिससे इसका सीधा प्रभाव व्यक्ति के मस्तिष्क पर पड़ता है। एक बार अंगूठी पहनने के बाद इसे बार बार ना घुमाएं, इससे इसकी दिशा बदल जाती है और धन आगमन में समस्या आती है। kachua ring का सीधा संबंध माता लक्ष्मी से माना जाता है। आप धन प्राप्ति के लिए कछुए की सोने या चांदी की अंगूठी धारण कर सकते हैं शुक्रवार के दिन, और पहले उसका दूध से शुद्धिकरण करें, गंगा जल से। उसके बाद माता लक्ष्मी का 108 बार माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करें और उनके चरणों में अंगूठी रखने के बाद फिर उसे थोड़ी देर बाद धारण करें। ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे YouTube channel divine music को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें। धन्यवाद।